आज हम लोग Square कैलकुलेट करने का Short ट्रिक सीखेंगे और किस नंबर का Square, जो भी मेरा नंबर हो जो कि फाइव के साथ एंड होता हो, उसका हम लोग Square short ट्रिक के साथ कैसे कैलकुलेट करेंगे, आज मैं आपको वो बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई भी एक नंबर टू फाइव हम लोग एग्जाम्पल में ले लेते हैं, छोटा सा नंबर है, इसका देखिए मैं कितने जल्दी से इसका Square कैलकुलेट कर दूंगा। ट्वेंटी फाइव मतलब तीन दूनी छः और ट्वेंटी फाइव, देखिए सिक्स टू फाइव इसका Square हो गया, ये मेरा आंसर हो गया। और कोई नंबर ले लेते हैं, मान लीजिए सेवन फाइव ले लिए हम, सेवन फाइव का Square कैलकुलेट करना है हमको, आठ सत्ते छप्पन पच्चीस, ये मेरा आंसर हो गया। देखिए तो ये आप भी इतने जल्दी जल्दी कैसे Square को कैलकुलेट कर सकते हैं, मैं अभी आपको वही बताने वाला हूँ, तो आप वीडियो को अंत तक देखिए। चलिए, जैसे कि मैंने आपको 25 का ही बताया था कि Square कैसे इतना जल्दी मैंने कैलकुलेट कर दिया, तो मैं आपको वो भी बताता हूँ कि इस टू फाइव का Square कैसे कैलकुलेट करेंगे ट्रिक के साथ। तो सबसे पहले हम यहाँ पे दो दाग ले लेते हैं, लाइन ले लेते हैं। चलिए, तो ये टू जो है, इस टू को हम लिखेंगे और इसके साथ टू से एक बड़ा नंबर, टू में वन प्लस करके ले लेंगे, तो दो में एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा तीन। और ये यहाँ पे लास्ट में हमेशा हम फाइव ही लिख देंगे, जो भी नंबर मेरा फाइव के साथ एंड होता हो हमेशा फाइव के साथ एंड होने वाले नंबर के साथ ही ये ट्रिक लगेगा। अब देखिए टू को थ्री, थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, दो तिहाई छः, और ये जो पच्चीस था उसको पच्चीस का पच्चीस ही लिख दिए, तो ये मेरा हो गया आंसर छः सौ पच्चीस। अब ऐसे ही अगर हम किसी दूसरे नंबर का और एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो मान लीजिए जैसे मैंने सेवेंटी फाइव का बनाया, उसका एग्जाम्पल ले लेते हैं। सेवेंटी फाइव का Square करना है हमको, तो सेवेंटी फाइव का Square कैसे करेंगे, वही लगाएंगे, यहाँ पे एक लाइन, यहाँ पे एक लाइन, ठीक है। चलिए, तो सेवन का किससे मल्टीप्लाई करेंगे, किससे गुना करेंगे, एट से, और यहाँ पे पच्चीस का पच्चीस लिख देंगे तो कितना हो जाएगा, आठ सते छप्पन, और यहाँ जो मेरा पच्चीस था ये पच्चीस, तो ये हो गया पाँच छः पाँच छः दो पाँच मेरा आंसर हो गया। तो समझ पा रहे हैं। चलिए इसमें मैं आपको और भी कुछ एग्जांपल दे देता हूं जिससे कि आप अच्छे से इसको समझ पाएँ। अब एक और एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए हम नाइन और फाइव को ले लिए, इसका Square हमको कैलकुलेट करना है। इसमें कितना टाइम लगेगा अगर नाइन और फाइव को दो बार मल्टीप्लाई करने जाएंगे तो, लेकिन उतना नहीं करेंगे, वही जो ट्रिक मैंने बताया उसी से करेंगे। नौ इसको किससे गुना करेंगे, इससे एक ज़्यादा से दस से, और दूसरे वाले लाइन में हम पच्चीस लिख देंगे, तो कितना होने वाला है, दस नवा नब्बे, और ये पच्चीस का पच्चीस, ये मेरा आंसर हो गया। कितना आसान है। चलिए इसी का एक हम लोग थ्री डिजिट का नंबर ले लेते हैं। थ्री डिजिट का नंबर मतलब वन ज़ीरो फाइव, इसका Square कैलकुलेट करना है तो कैसे करेंगे, सेम टू सेम इसमें भी एक बड़ा लाइन एक और लाइन ले लेंगे, इसमें हम पहले से ट्वेंटी फाइव लिख देंगे और इसमें एक पाँच को छोड़ करके ये जो दस बच रहा है इसको लेंगे और इससे एक बड़े नंबर से इसको गुना कर देंगे, तो ग्यारह का दस से गुना करेंगे एक सौ दस, और ये पच्चीस का मेरा पच्चीस रह जाएगा, ये मेरा आंसर हो गया। आशा करता हूं कि आपको ये सवाल अच्छे से समझ में आ चुका होगा। अगर नहीं समझ में आया तो एक बार मैं फिर से एक सवाल बता देता हूं, देख लीजिए आप।
हम्म एक और सवाल का एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं। सिक्सटी फाइव मान लीजिए मेरे पास है, जो भी नंबर हो जो कि फाइव के साथ ही एंड होता हो, एंड में उसका लास्ट में उसका फाइव ही होना चाहिए। तो सिक्सटी फाइव वही करेंगे, दो लाइन हम लोग खींच लिए, लास्ट में ट्वेंटी फाइव लिख दिए और सिक्स और इससे एक बड़ा नंबर सेवन से इसको मल्टीप्लाई कर दिए, सात से गुना कर देंगे तो छः सत्ते बयालीस और ये वाला मेरा जो टू फाइव है वो लिख देंगे चार दो दो पाँच, ये मेरा आंसर।